कल एक लाइन हम जो लिखाए थे, थोड़ा सा हमने कहा करेक्ट करके कल लिखा दूंगा, और वो ये था कि इस प्रकार यह आंदोलन आधुनिकीकरण न लाकर पश्चिमीकरण ले आया और यह एक गोधूली बनकर रहेगा जिसमें मध्यकालीन संस्कृति के समापन का तो सं-, संकेत था, परंतु आधुनिकीकरण के प्रभात का भी इंतजार था। अच्छी लाइन है, तो मैं लाइन की खूबसूरती से कोई लेना देना नहीं है, इसमें कुछ संदेश छिपा हुआ है, एक ऑब्जर्वेशन इसके अंदर, इन शब्दों में बहुत बड़ा ऑब्जर्वेशन है। इतने बड़े लोगों के द्वारा किए गए रिसर्च और प्रयास और परिणाम, जो कुछ भी आया, जो 1828 से शुरू हुआ और कब तक चला, जब तक ये 1920 तक आप मान लो, अलीगढ़ आंदोलन वगैरह तक, 1829 से 1920 तक के इतने महानुभावों द्वारा किए गए, इतने बड़े-बड़े लोगों के द्वारा किए गए बड़े-बड़े प्रयासों का एक ऑब्जर्वेशन, एक, एक निष्कर्ष ये दिया गया है कि हुआ क्या इतने दिनों में, इन लोगों का इतना बड़ा प्रयास है। तो यही लिखा है, ये, ये बहुत बड़ा ऑब्जर्वेशन है जो लिखा है इतने कम शब्दों में। बाकी यहाँ शब्दों, यहाँ अलंकार से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये हुआ है, ये हुआ है। तो इसको थोड़ा सा इंग्लिश में आपको ना, finally it can said that, note कर लो फिर से, चाहे जिसने लिखा हो या लिखा हो तब भी लिख लो, शुद्ध रूप से है। हालांकि हमने भी प्रयास ही किया है, कहीं से कॉपी नहीं किया है, थोड़ा शब्दावली इधर उधर, लेकिन सही है जहां तक हमको लग रहा। Finally it can said that this movement remained, this movement remained a twilight. अब जैसे मैंने काऊ वाला जो लिखा है था, अभी तो twilight, T W I L I G H T, remained a twilight in which there was the sign of end of the medieval culture, in which there was the sign of end of the medieval culture, but was the bait also for, was the wait also for dawn of modernization. ठीक है, तो थोड़ा विशुद्ध है लिखने में, थोड़ी शुद्धिकरण चाहिए, लंबा था इसलिए तुरंत नहीं आया, तो हो गया करेक्शन। तो मध्यकालीन संस्कृति के समापन का संकेत तो था, लेकिन आधुनिकीकरण के नव प्रभात का भी इंतजार था। This was just like twilight time.
ठीक है, कल इस पर चर्चा हुई थी। ये जो समाज और धर्म सुधार आंदोलन हम लोग पढ़ रहे थे, इसके जो लीडर हैं वो थोड़ा सा बड़े घरानों से हैं, उच्च घरानों से हैं, उच्च जाति से हैं। अब आगे जो पढ़ने जा रहे हैं हम, वो भी कुछ इसी टाइप के सुधार है, उसको कहते हैं निम्न जातीय आंदोलन, लोअर कास्ट मूवमेंट। डिफरेंस भी लेके चलिए, बस डिफरेंस जाने दीजिए। लोअर कास्ट मूवमेंट, निम्न जातीय आंदोलन। एक्चुअली ये जो भारत में जाति व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था के रूप में आई, फिर जाति व्यवस्था के रूप में स्थापित, उसमें जो निम्न कास्ट, जो लोअर कास्ट है, निम्न जातियां हैं, जनरली शूद्र के नाम से जो संबोधित की गई, एड्रेस की गई, एक्चुअली ब्राह्मणीय कर्मकांड या धार्मिक कर्मकांडों के तले दब गए। और ऐसे कर्मकांडों के तले दबने का मतलब है कि जो आज के समय में आप जो रिलेवेंट फंडामेंटल राइट्स पढ़ रहे हो मनुष्यों का, गुलामी क्या है? फंडामेंटल राइट्स छीन लो, गुलामी शुरू, मूल अधिकार। क्योंकि मूल अधिकार नैसर्गिक अधिकार होते हैं जो प्रकृति द्वारा प्रदत्त होते हैं। जैसे भूख लगी तो खाने का अधिकार या प्राकृतिक अधिकार, किसी राजा द्वारा दिया गया अधिकार नहीं हो सकता। सांस आप ले रहे हो ऑक्सीजन, तो इसमें किसी नरेंद्र मोदी का योगदान नहीं है, वो नहीं छीन सकते, ये नेचुरल है, तो नैसर्गिक। तो जो ऐसे मामलों पर कट लगता है, तलवार चलती है, तो वो कहते हैं गुलामी। एक इसको तो नेचुरल स्लेवरी इसको कह सकते हैं, स्लेव। तो इसके लिए जो जस्टिस होता है नेचुरल जस्टिस, प्राकृतिक न्याय, ठीक है। तो इन लोग ऐसे कर्मकांडों के नीचे जो दबे, उनकी जो ये गुलामी, इसको तो दास, इसको दास कहा गया है, गुलाम कहा गया है, वो दब गए, उनके फंडामेंटल राइट्स। तो फिर वो देखते हैं ना, ब्राह्मण क्या कर रहा है, क्षत्रिय क्या कर रहा है, वैश्य क्या कर रहा है, हम क्या कर रहे हैं, पर्टिकुलर मामले पर अलग अलग व्यवहार किया जा रहा है लोगों द्वारा, राजा के द्वारा ही अलग अलग व्यवहार किया जा रहा है, राज्य ही विभेद कर रहा है, तो थोड़ा सा गिल्ट हो रहा है। लेकिन अभी तक वो बोले नहीं। अभी यही लोग निकल के आए, ब्राह्मण वर्ग या बड़े उच्च वर्ग, जो अभी तक आंदोलन में आपने पढ़ा, राजा राम मोहन राय जैसे लोग, ये सब ब्राह्मण लोग थे, ज़्यादातर इसमें ब्राह्मण है, क्षत्रिय घरानों, बड़े घरानों से हैं।
इन लोगों का प्रयास है भाई ये कि भाई इनको भी कुछ दो, इनको भी कुछ अधिकार दे, देना चाहिए। ये लोग अपने अधिकारों के लिए कब उठे, किन परिस्थितियों में उठे लड़ने के लिए? ये जो निम्न जाति, इनको जागरण कब मिला? यहीं पर ऑब्जर्वेशन करके मैंने एक लिखा था, अब देखो तुरंत हमारे नेटवर्क में भी नहीं आएगा, लिखा मैंने ही था इन कारणों से, तो उस लाइन को ज़्यादा नहीं है। हाँ चलिए ठीक। 19वीं एवं 20वीं शताब्दी में राष्ट्रीय, अंग्रेजी में भी, भी लिखा देंगे हम, 19वीं एवं 20वीं शताब्दी में कारण निम्न जातीय में निम्न जाति लोगों के द्वारा जो मूवमेंट स्टार्ट किया गया, तो ये लोग अब खुद अपने अधिकारों के लिए, इनको क्या भरोसा नहीं रहेगा क्या राजा राम मोहन राय पर या ईश्वरचंद्र विद्यासागर पर या अन्य जितने लोग आपने पढ़े, इनके पर भरोसा उठ गया केशवचंद्र सेन पर, ये लोग कल्याण नहीं करेंगे, या फिर इनको अपने तल, हाथों में तलवार क्यों लेनी पड़ी? तो व्हाट इज द रीजन? तो 19वीं एवं 20वीं शताब्दी में राष्ट्रीय जागरण के विकसित होने से कॉमा समानता एवं सामाजिक समतावाद, समानता एवं सामाजिक समतावाद पर आधारित राजनैतिक विचारों के कारण, शुरू से 19वीं एवं 20वीं शताब्दी में राष्ट्रीय जागरण के विकसित होने से कॉमा समानता एवं सामाजिक समतावाद, समानता एवं सामाजिक समतावाद, अब चीज समानता राजनीतिक हो, लेकिन चलो जो हो गया हो गया, समानता एवं सामाजिक समतावाद पर आधारित राजनैतिक विचारों के कारण, पर आधारित राजनैतिक विचारों के कारण निम्न जातियों में एक चेतना आई। पहले ही नहीं पढ़ा, पहले लिख लो, एकदम इजी है। दो राजनैतिक विचारों के कारण निम्न जातियों में एक चेतना आई। ये लोग जब बार बार ये चिल्ला रहे थे ना कि समता लाओ, समता लाओ, समानता लाओ, शोषण नहीं होना चाहिए, जो भी आप पढ़ के आए हैं सामाजिक धार्मिक सुधार, ये लोग सुनते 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 जब लगातार लगातार सुनने लगे कि कुछ दिक्कत है क्या, तो इनको खुद पता चल गया हाँ दिक्कत है, ये लोग खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हम गलत कर रहे हैं इनके साथ, तो यही चेतना आ गई। और फिर देखा फिर तो मिलना चाहिए, तो मिल कुछ नहीं तब भी कुछ दिक्कत है क्या, जो दे रहे हैं वो भी बहुत कंसेशन करके दे रहे हैं, अपनी सारी स्थिति को मद्देनजर रखते हुए, अपनी सारी पोजीशन को, सारी सुविधाओं को, कंफर्टेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए, उसको पूरी तरह सुरक्षित और कंफर्टेबल रखते हुए अगर कुछ बच जा रहा तो हमको दे रहे हैं और उसको सुधार का भी नाम दे रहे हैं और क्रेडिट पूरी ले रहे हैं, हमने इनको ये प्रदान कर दिया। भाई वो तो प्रकृति स्वयं प्रदान करके हमको भेजी है, उसमें आपका योगदान, यही चेतना है इनमें। चेतना आ गई, क्या आ गया चेतना? चेतना तो शुरू से, कॉन्शियस तो शुरू से है, चित्त तो शुरू से है, साँसें तो शुरू से चल रही है। भाई जन्म लेता हुआ बालक में क्या लगता है कि जिंदा बालक जन्म हुआ है, क्योंकि वो साँसें ले रहा, हाथ फिर इधर उधर मूव कर रहा है, फिर रो रहा है, तब लग रहा है हाँ एक जिंदा बालक जन्म लिया है। तो ऐसे तो वो भी सारे बालक ऐसे ही ना जन्म लेते हैं सर। इसमें आपका क्या है, यही पता चल पाना मतलब चेतना आ गई। ऐसा क्यों हुआ? तो ये जो आपने लिखा है इतना टेढ़ा, मैं इस पर दो लाइन बोल दूँगा अभी फिलहाल, इसको अंग्रेजी में भी आप नोट कर लो कि there came an awareness in, there came an awareness, an awareness in lower caste, an aware, चेतना ही मतलब अवेयरनेस, जागरूकता, in lower caste due to that political, due to that political ideology, that political ideology which was based on equality and social equalism, equality and social equalism in 19th and 20th century, in 19th and 20th century by developing the national awareness, by developing the national awareness. ठीक, क्लियर हो रहा है कि there came an awareness in lower caste due to that political ideology which was based on equality and social equalism. वह राजनीति जो समानता और सामाजिक समतावाद पर आधारित थी, 19वीं 20वीं शताब्दी में आई, एक राजनीतिक रूप में, राजनीतिक विचारधारा के रूप में आई 19वीं 20वीं, यही जो भी आप पढ़ रहे थे, एक नई विचारधारा आई, ठीक है। ये बदली हुई एक राजनीतिक चेतना है, एक राजनीतिक सोच है, राज-, राजनीतिक आइडियोलॉजी है, इसके कारण भी लोअर कास्ट में एक अवेयरनेस आई, ठीक है। तो अवेयरनेस आई तो उन्होंने अपने हितों की सुरक्षा की कमान खुद संभाल ली।
उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी में राष्ट्रीय जागरण के विकसित होने से ये सब क्या हो रहा है जो अभी तक आपने पढ़ा है, एक राष्ट्रीय जागरण ही तो विकसित हो रहा है। जो सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन आप पढ़ रहे हैं उसका फाइनल रिजल्ट क्या पा रहे हैं? एक राष्ट्रवादी, एक राष्ट्रवाद, नेशनलिज्म, राजनीतिक विचारधारा में नेशनलिज्म एंट्री कर रहा है और तो क्या हो रहा है, एक यूनिफिकेशन जो आ रहा है, देश, देश की संस्कृति, देश के लोग, लोगों का देश और देश की संस्कृति के प्रति लगाव, attraction, what is this? This is nationalism. समझ में आ रहा है? पहले पढ़ रहा है, क्लियर? ठीक है। तो ये ऐसे विचारधारा के कारण जो है, जब लोगों को बताया गया कि इस इस तरीके से ये दबे हैं, कुचले हैं, शोषित हैं, एक्सप्लोइटेशन इनका हो रहा है और ये हटना चाहिए, और जो कुछ भी दिया जा रहा है तो इनको लगा एक चेतना आ रही, नई राजनीतिक चेतना। ठीक है, समझ में आया? तो ये लोग जागृत है, ये कारण है, ये लिख लिया गया है। इसको अपने स्तर से अपनी भाषा में भी, अपने शब्दों में भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, ये केवल एक थीम है जिसके कारण तो स-, निम्न जातीय आंदोलन की शुरुआत हुई। इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो निम्न जाति के लोग ही थे। अब इसको आगे बढ़ा लीजिए, इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो निम्न जाति के लोग ही थे। ठीक है, the leader of lower caste movement, the leaders of lower caste movements was belongs to, where belongs to lower caste, lower caste. ठीक है, it was started from, first time it was started from Maharashtra, first time it was started from Maharashtra. पहली बार यह महाराष्ट्र से प्रारंभ हुई, जिसका नेतृत्व ज्योतिबा फुले ने किया, which was led by, which was led by Jyotiba Phule, जिसका नेतृत्व ज्योतिबा फुले ने किया। ठीक है, इन्होंने सत्य शोधक समाज की स्थापना की। ही एस्टैब्लिश्ड सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज।
Established in 1873 Bombay, established in 1873 Bombay, ठीक है। किसने किया आपने लिख ही लिया है, ज्योतिबा फुले ने किया है, ठीक है। Founder Jyotiba Phule 1873। Jyotiba Phule, Jyotiba Phule was from the caste of Mali, एक जात होती है माली को कहते हैं गार्डनर, कास्ट ऑफ गार्डनर माली, ये माली जाति से थे। He was from the caste of gardener Mali. 1772 में इन्होंने गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी। इन सेवन, 1872, अठारह सौ बहत्तर, in 1872 he wrote the book of Gulamgiri, sorry 1872 में इन्होंने गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी। अब देखो, जो अभी तक आपने थीम पढ़ा है, क्या चेतना आई और क्यों इन्होंने तलवार अपने हाथ में ले ली, भरोसा उठ गया क्या, ये सब जो बातें हमने करी है, इन लोगों की बुक से देखिए कि इनकी फ्रस्ट्रेशन क्या है। तो सेम फ्रस्ट्रेशन है। सामाजिक न्याय, कंप्लीट सोशल जस्टिस की अगर बात की जाए, कंप्लीट सोशल जस्टिस की बात की जाए तो दास प्रथा समाप्त होनी चाहिए। दास प्रथा कब समाप्त हुई थी? दास प्रथा की समाप्ति का एक अधिनियम आया था, चलिए खैर यहाँ नहीं लिखना है उस अधिनियम को, लेकिन है कहीं लिखा, मैंने लिखवाया भी है शायद आप लोगों को, एलन बरो के समय में है, नहीं लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने बैन किया था दास प्रथा 1835, एक्ट ऑफ 1835। एलन बरो 1843 के नियम 5 द्वारा दास प्रथा को समाप्त किया गया। Act of 1843 section 5, the slavery system was abolished in the time of Lord Ellenborough. तो खैर ये तो खैर एक्ट के द्वारा समाप्त किया गया। अब सामाजिक दासता, ये कुछ होता है ना नियम कानून के बाद भी चलता रहता है, जैसे दहेज प्रथा तो एक अपराध है, कानून में अपराध है ना, आज के समय में मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो एक्ट है ना दहेज प्रथा के खिलाफ, लेकिन बिना दहेज के शादी नहीं होती।
होती ही नहीं है। क्यों? क्योंकि दोनों पक्ष की बेइज्जती होती है, एक ही पक्ष की नहीं होती। अगर लेने वाला ना ले, देने वाला अगर वो ना दे तो उसको लगता है यार कि इंसल्ट हो रही है, बताओ हम कुछ दे ही नहीं रहे। और लेने वाला भी अपना स्टेटस जोड़ लेता है, क्या मिला, साइकिल, साइकिल कहाँ फंस गए यार। वो सारी चीज़ें, जैसे एक्ट आ गया 1843 में, ये 1872 की बात है, तो इसका मतलब दास प्रथा है नहीं। फिर गुलामगिरी यानी फ्रस्ट्रेशन अपनी क्यों बुक के माध्यम से लिखी, तो मैं उस पर चर्चा कर रहा था, क्योंकि कुछ चीज़ें अधिनियम आ जाती है लेकिन सामाजिक व्यवहार जब उसको मान्यता देता है, जैसे दहेज प्रथा को सामाजिक व्यवहार मान्यता दे रहा, एक्ट तो बना ही है, वो क्राइम तो ही है, आईपीसी तो कह ही रहा है कि क्राइम है, सामाजिक व्यवहार जो है वो कह रहा नहीं क्राइम नहीं, इसके बिना तो एक सामाजिक स्टेटस ही जीरो हो जाता है, तो चल रहा है। अब इसके खिलाफ आते कौन है? जिनके पास या तो देने के लिए नहीं है या लेने वाले के पास वो क्वालिटी नहीं है, कोई पूछ नहीं रहा है। तमाम लोग ऐसे भी हैं। और मैं बता दूं, बुरा नहीं लगना चाहिए, इस तैयारी करने वालों में से तमाम लोग हैं जहाँ मौका नहीं मिलता, तैयारी करते करते एक समय हो जाता है, तीस बत्तीस हो जाता है, बेचारे लगे हैं लेकिन डायरेक्शन नहीं पाए, उसके बाद फिर कोई शादी के लिए पूछने नहीं आता, बड़ी समस्या हो जाती है उनके लिए, लेकिन ख़त्म है, खत्म। ये प्रॉब्लम्स मैं बता रहा हूँ, तो खैर ये प्रॉब्लम्स आती है, इसलिए लगो तन मन से लगो यार, बड़ी समस्या आती है। हो ही जाए अट्ठाईस तक, छब्बीस तक, पच्चीस तक हो जाए, है ना। हाँ देवेंद्र, सामाजिक स्टेटस देखना नहीं, समय निकल जाएगा, बड़ी दिक्कत होगी। तो चल रही है, तो फिर लिखना पड़ा इनको गुलामगिरी और कुछ आर्थिक समस्याएं भी। एक्ट बना हो गए, खुद एक्सेप्ट करे भाई हम तो दास बनेंगे, वो आज भी तो है, ऐसे थोड़ा तब था, वो आज भी है। ऐसी दास्ताएं आज भी चल रही हैं जहाँ इकोनॉमिक आर्थिक कमजोरी बहुत ज़्यादा कमजोरी है, वो कहेगा होगा एक्ट यार, आप जो कहोगे उस तरीके से, वो अपने को गिरवी रख करके पैसा लेता, जो कहो वो करे, वो करते रहते, तमाम लोग हैं ऐसे। तो गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी। <clears throat> एक अन्य पुस्तक सार्वजनिक सत्य धर्म लिखी। And one another book wrote and wrote the one another book named Sarvajanik Satya Dharma, public real religion, PRR लिख दी इन्होंने, फिल्म जैसा है इसका नाम, पीआरआर, सार्वजनिक सत्य धर्म।
Public real religion, true भी लिख सकते हो लेकिन रियल भी ठीक है, गड़बड़ नहीं। तो आर आर बनाने के लिए ट्रू लिख दिया, वो लिख दिया, सीक्वेंस बन जाता है, जैसे आर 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 वैसे पी आर आर, ठीक है। एक अन्य पुस्तक भी लिखी। जनता ने इन्हें महात्मा की उपाधि दी, जनता ने इन्हें महात्मा की उपाधि दी। The public gave him the title of Mahatma, mister Mahatma. Okay, आगे चलकर यह समाज, अभी भी हर एक लाइन में केवल इंपॉर्टेंट लाइन लिखा रहा हूँ जो काम का है, तो उसके सपोर्ट में तर्क के लिए कई लाइन हो जाएगी। आगे चलकर यह समाज अंग्रेजी राज और कांग्रेस दोनों का विरोधी हो गया। आगे चलकर in forward this society, Satyashodhak society मतलब दिस सोसाइटी, शोधक का वैसे रिसर्चर होता है, ठीक है, truth researcher society, society of truth researcher. हालांकि पता नहीं क्या अंग्रेजी में लिखा है लोगों ने, या नाम ऐसे डायरेक्ट लिखा है, सत्य सेम ही होगा, नाम को ज़्यादा ट्रांसलेट नहीं किया जाता है, कुछ नाम ट्रांसलेट कुछ ट्रांसलेट होते ही नहीं है ना, तो इसलिए अंग्रेजी राज और कांग्रेस दोनों का विरोधी हो गया। In forward this society become the opposer of Congress and British rule both. क्यों? देखो ब्रिटिश रूल के अपोजर हो गया, ये तो खैर नेचुरल है क्योंकि वो विदेशी है, विदेशी ताकत के खिलाफ बोलना ही बोलना है, क्योंकि स्वतंत्रता की लड़ाई चल रही है, तो फिर इसमें एक राष्ट्रवाद और राष्ट्रवादी दोनों रूप में चरित्र चरित्र चित्रण होता है व्यक्ति का, है ना। तो एक तो ये कॉमन है, जैसे पाकिस्तान मौके पे एक जो अपना देश है बगल वाला, कुछ लोग तो उसके खिलाफ इसलिए बोलते हैं कि कोई अन्य जनता हम पर देशद्रोही होने का आरोप ना लगा दे, जबकि अंदर से हो सकता है वो ना भी बोलना चाहें, मन नहीं करता उनका बोलने का, लेकिन उनको बोलना पड़ता है। कुछ लोग तो कहते हैं राम सबके हैं, इसलिए कहते हैं क्योंकि पब्लिक में आरोप ना लगा दे कि ये जो है संप्रदायवादी है और आज के संविधान के खिलाफ है, अंदर से उनकी इच्छा करती नहीं है, ऐसा <laughs> होता है। बिना एग्जाम्पल के हम नहीं बोलते, आप लोग भी पा जाओगे, ठीक है।
तो कुल मिलाकर के कांग्रेस तो स्वाभाविक है, नेचुरल, सॉरी ब्रिटिश। और रही बात कांग्रेस की, कांग्रेस का उस समय का जो चरित्र है वो मध्यवर्गीय मिडिल क्लास लोग जो बहुत अमीर तो नहीं है लेकिन गरीब भी नहीं है और उच्च जाति के रिलेट उससे रिलेटेड नेताओं के अधीन है। शुरुआत की जो कांग्रेस है उस समय की, उसमें बुर्जुआ वर्ग और भी बड़े लोग, पत्रकार, वकील, टीचर, यही लोग हैं उसके लीडर। तो उस समय ये सब लोग कौन है? ये सब उच्च जाति के लोग हैं, निम्न जाति के लोग से रिलेटेड नहीं थे। इन कारणों से कांग्रेस के भी ये विरोधी है, क्योंकि कांग्रेस अगर भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रही है तो अपने राज्य की ये स्वतंत्रता की लड़ाई कम और भारत में अंग्रेजों के स्थान पर कांग्रेस के शासन की स्थापना के लिए ज्यादा लड़ रही है। और इनके शासन की स्थापना होने का मतलब ये है कि उच्च वर्ण यानी सवर्णों का शासन, तो फिर निम्न वर्णों का शोषण, इसलिए कांग्रेस के भी विरोधी हो गए। तो आगे चल करके यह समाज कांग्रेस और ब्रिटिश हुकूमत दोनों का, ये कारण क्लियर है। और कारण मैंने बताया, दिमाग में फिट हो गया, ये उतरेगा नहीं, आसान है, अपने हिसाब से बढ़ा के लिख लीजिए घर पे। अगला है डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी, निम्न जातीय आंदोलन में next depressed class, depressed class mission society, यही लिखना हिंदी में भी, ट्रांसलेट करके नहीं लिखना है क्योंकि इसका नाम ही यही है। हाँ, वैसन सेन ने जो बुक लिखी थी अठारह सत्तावन, एक बार प्री में क्वेश्चन पूछा गया, मैं बताऊं तो उनके बुक का नाम है 1857। तो जब बुक पर 1857 जो नाम उन्होंने लिखा वही से लिखा है ये। अब 1857 तो ये भी है, बात तो एक ही है यार, ये भी 1857 है, ये भी 1857। तो सही उत्तर जानते हो क्या है? क्योंकि जिसमें उन्होंने लिखा था, हमने इसमें लिखा था, तुम अपनी तरफ से इसको क्यों मान रहे हो? नाउन नाम है, नाम जो होता है, इसलिए प्रॉपर नाउन में इसकी, और प्रॉपर नाउन की ना कभी अंग्रेजी में स्पेलिंग गलत मानी जाती है, ये मैं ग्रामर बता रहा हूं आपको, और ना ट्रांसलेशन। अगर आपसे सत्यशोधक समाज का सत्यशोधक समाज कर दिया, बाय the way इसका कुछ लोगों ने ट्रांसलेट नाम लिख दिया, तो इस कारण अंग्रेजी में आपने लिखा हो सत्यशोधक समाज लिख दिया, गलत नहीं माना जाए क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है। क्लेम आप सीधे हाई कोर्ट में क्लेम कर सकते हैं, सीधे हाई कोर्ट में से क्लेम होता नहीं है। किन मामलों को होता है? मूल अधिकार वाले मामलों को होता है। तो ये आपका मूल अधिकार है नाम को ट्रांसलेट करके ना लिखने का, फंडामेंटल राइट है आपके हाथ में, सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आप, हाई कोर्ट।
इसलिए जो जैसे है वही उसका आप चेंज नहीं कर सकते उसमें, अगर आपने ये कर दिया तो गलत। इसलिए एक ऑप्शन ये सही था, ये यूपी पीसीएस में पूछा गया है तभी मैं बता रहा हूं। तो डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी इसी नाम से उन्होंने लिखा ही, सोसाइटी का नाम ही रजिस्टर्ड है, ऐसे ही हिंदी में है ही नहीं है। तो एस्टैब्लिश्ड इन 1906, जीरो सिक्स, कहाँ? Bombay. Established in 1906 in Bombay, depressed class mission society established in 1906। Founder है बी आर शिंदे, ये भी प्री में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। बी आर शिंदे ये फाउंडर है, कुछ लिखना नहीं है। निम्न जातियों का उद्धार, to welfare of lower caste people, to welfare of lower caste people, खत्म। एक व्यक्ति हैं, संस्था वगैरह तो नहीं है, शायद इसी संस्था से जुड़े हुए थे डिप्रेस्ड क्लास, लेकिन वो राजा है तो संस्था का व्यक्ति तो कहा भी नहीं जा सकता उनको। उन्होंने कुछ स्पेशल काम किया है लोअर कास्ट के लिए, तो थोड़ा सा उनका नाम लिख करके साहू जी महाराज, देखो साहू जी महाराज, Shahu, he was the king of Kolhapur. Kolhapur Maharashtra में है। इनका नाम इसलिए लिखा जा रहा है क्योंकि पहली बार आरक्षण की शुरुआत इन्होंने अपने राज्य में की थी। आरक्षण की शुरुआत ने लोअर कास्ट के लिए, तो इस चीज़ को आप मेंशन कर लीजिए कि निम्न जातियों के उद्धार के लिए पहली बार, निम्न जातियों के उद्धार के लिए पहली बार इन्होंने, कोल्हापुर के राजा थे, लिख लिया है ना, इन्होंने अपने राज्य में आरक्षण की शुरुआत की। He started the reservation, reservation, he started the reservation in his state. First time he started, first time डाल लीजिए कहीं नहीं तो, है ना, first time he started the reservation in his state for the welfare of lower caste people.
बाकी आरक्षण के बारे में आपने आजकल पढ़ा, नेचर उसका पूरी विशेषता वही है, आरक्षण की जो विशेषता तब थी वही अब है। थोड़ा सा मतलब कैटेगराइज तो अलग है कि आज के आरक्षण किसको वो अपने हिसाब से कैटेगराइज किए होंगे, कौन लोअर कास्ट है, आज अपने हिसाब से लोकतंत्र में कैटेगराइज, तो कैटेगराइजेशन की चर्चा नहीं हो तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन का मुद्दा हो जाएगा। बट लोअर कास्ट के कल्याण के लिए ये भी है वो भी है। ओके, बम्बई से स्टार्ट हुआ, इतना हुआ। इसके बाद केरल में आ जाइए थोड़ा सा। केरल, महाराष्ट्र के बाद इस प्रकार के आंदोलन केरल, केरल में हुई है, मतलब इस प्रकार के मतलब निम्न जातीय उद्धार आंदोलन। After Maharashtra there started the lower welfare of lower caste movement in Kerala in the leadership of, अब इनका नाम लाने के लिए लाइन पूरी लिखी जा रही, नहीं तो काम तो केवल इनके एक दो लाइन से ही है। In the leadership of Shri Narayan Guru उर्फ नानू हसन, इन्होंने जो है केरल में निम्न जातियों के उद्धार के लिए मूवमेंट शुरू किया। तो after Maharashtra the movement was started in Kerala also in the leadership of Shri Narayan Guru उर्फ नानू हसन। एक हेडिंग डाल दीजिए इन्हीं के नाम का। ये केरल की इझावा नामक एक निम्न जाति से संबंधित थी। ये he was related with a lower caste, with a lower caste of Kerala named Ezhava. Ezhava Kerala की एक निम्न जात इझावा से संबंधित थे, इझावा जाति से संबंधित थे नानू हसन। 1888 में अब्बीपुरम में इन्होंने एक शिव प्रतिमा स्थापित किया। He established, he established a Shiva statue, a statue of Lord Shiva. He established a statue of the Lord Shiva Abbipuram in 1888.
1888, अब्बीपुरम इन 1888। इन्होंने नारा दिया, he gave the slogan, there was, नारा है ये, इन्वर्टेड कॉमा में लिखिएगा, there was one religion, one caste and one god for the human. मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर है। There was नहीं, there is, there is inverted comma में लिखिएगा, there is the one religion, one caste and one god for the human, comma close. ठीक है। After that his pupil, after that, अब ये इनकी लाइन है, पूछी जा चुकी है, मनुष्य के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर किसने एड्रेस किया? नानू हसन। ठीक है। आफ्टर that, इसके बाद his pupil Ayyappa Rajarajan ने एक कदम और आगे बढ़कर कहा, revised the slogan, revised the slogan the one step forward that, the one step forward that, inverted comma में आगे इन्होंने स्लोगन को रिवाइज किया, एक कदम और आगे बढ़कर, मतलब एक कदम और आगे बढ़कर कहा। आप लिखिए कॉमा में, इन्वर्टेड कॉमा में, मनुष्य के लिए ना कोई धर्म, ना कोई जाति, ना कोई ईश्वर है। तो इनके शिष्य अय्यप्पा राजराजन ने कहा, there was no religion, no caste and no god for the human. एक कदम आगे बढ़कर इनके शिष्य अय्यप्पा राजराजन ने इस नारे को रिवाइज किया, मतलब दोहराया सुधार के साथ। क्या दोहराया? कि मनुष्य के लिए ना कोई धर्म, ना कोई जाति, ना कोई ईश्वर है। ठीक है, there is no religion, no caste and no god for the comma close. ये देखो दोनों लाइन इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, एक आध बार दो बार पूछी भी गई है, संभावित है, नो डाउट इंपॉर्टेंट है, पूछी जाए ना जाए उसकी मर्जी, बट इंपॉर्टेंट लाइन है, किसका है। ओके, श्री नारायण गुरु ने, एक लाइन और मेंशन, श्री नारायण गुरु ने श्री नारायण धर्म परिपालन योगम नामक संस्था की शुरुआत की। Shri Narayan Guru, Guru started, started the institute of, started the institute of, क्या बताया अभी, श्री नारायण गुरु धर्म परिपालन योगम, मैं लिख दे रहा हूं, श्री नारायण गुरु परिपालम योगम नामक संस्था की शुरुआत की। श्री नारायण गुरु परिपालम योगम नामक संस्था की शुरुआत की, या एस्टैब्लिश्ड दिस संस्था, ऐसा भी लिख सकते हो, या स्टार्टेड। ठीक है। श्री नारायण गुरु धर्म, धर्म लिखा है, हैं? गुरु धर्म परिपालम योगम है। धर्म परि, धर्म जोड़ लीजिए भैया, यहाँ छूट गया। गुरु के बाद, गुरु के बाद धर्म आता है। धर्म से तात्पर्य यहाँ नियम और कानून से है कि श्री नारायण गुरु के जो धर्म यानी नियम और कानून है उसके परिपालन करने के लिए जो योग है, प्रैक्टिस है, एक्चुअली उसकी ये संस्था है। आओ और उनके नियम कानून सीखो, फिर उसके अकॉर्डिंग व्यवहार करो। तो एक प्रकार की ये संस्था है, ठीक है। इस प्रकार की संस्था का जैसे रिलेटेड संस्था, जैसे रामदेव वाली ये पतंजलि जो चलती है संस्था का पूरा नाम क्या है? पतंजलि ही है क्या है? द पतंजलि धर्म परिपालम योगम। नहीं, ये उसका पूरा नाम नहीं है, मतलब मैं इससे रिलेट करके बता रहा हूँ <laughs> कि ऐसा अगर इसके समकक्ष है, जैसे उसके जो अपने नियम कानून है वो उन, वो एक शिविर लगाते हैं, फिर उसमें जा कर के वो फिर वो, वो कानून, वो विधि, जो लाइफ स्टाइल है उसको सिखाते हैं, ठीक उसी प्रकार से भी, ठीक है। यहाँ निम्न जातीय आंदोलन के नेता तमिलनाडु में आ जाइए, केरल के बाद। यहाँ निम्न जातीय आंदोलन के नेता, क्या नाम है इनका, ई वी रामास्वामी नायकर उर्फ पेरियार थे तमिलनाडु में। लीडर कौन है? ई वी रामास्वामी नायकर उर्फ पेरियार थे तमिलनाडु में। इन्होंने निम्न जातीय मूवमेंट चलाया आगे। His movement was known as, his movement was known as, इनका मूवमेंट आत्मसम्मान आंदोलन के नाम से जाना गया। आत्मसम्मान आंदोलन, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट पूछा जाता है।
Self respect movement, इनके द्वारा चलाया गया आंदोलन आत्मसम्मान आंदोलन के नाम से जाना जाता है। His movement was known as self respect movement. ठीक है, क्लियर। ये है established in 1920, self respect movement की बात कर रहे हैं हम, एस्टैब्लिश्ड इन 1920। तो अब क्या किया इन्होंने आत्मसम्मान में? अब आत्मसम्मान, अब एग्जाम्पल लिख लो केवल कि क्या किया इन्होंने। बिना ब्राह्मण की सहायता से विवाह करने के लिए प्रेरित किया लोगों को, inspired to get marriage, he inspired to get marriage the lower caste, he inspired to get marriage to lower caste. Inspired मतलब गेव इंस्पायरेशन भी लिख सकते हो, ही gave inspiration to lower caste to get married without help of the Brahmans. पहली चीज कि ब्राह्मण ही विवाह कराएँगे, ये भी, भी है, विवाह प्रक्रिया संहिता ब्राह्मण के हाथों में है, तो क्योंकि उनका उस रूल पर अधिकार है। अब इनको कह दिया भाई तुम ही कराओ तो वो कौन सा मंत्र पढ़ेंगे, पढ़े ही नहीं कभी। तो आत्मसम्मान सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, इसमें लीड-, लीडर पेरियार हैं, इसको लिखने की कोई जरूरत नहीं। स्टैब्लिश्ड इन 1920, 1920 में हुआ। बिना ब्राह्मण के इन्होंने वो लोगों का बिना ब्राह्मण की सहायता से विवाह करो, चलो ठीक। इसके बाद का मंदिरों, अच्छा मंदिर प्रवेश नहीं कर सकते थे। अब ये थोड़ा सा छुआछूत, निम्न जातियों को मंदिरों में प्रवेश करने से रोक रखा था। इवन सड़क पर भी चलने से, वो सड़क बंद कर दी, जिस सड़क पे मंदिर होता था वो सड़क निम्न जातियों के लिए बंद, बोले तुम मत चलना, भगवान नाराज हो जाएँगे, जास्ती है, है ना। तो जबरदस्ती मंदिरों में प्रवेश करने का आंदोलन चलाया। तो started the movement to forcefully to get in, to get entry into the temples forcefully, ठीक है, जबरदस्ती मंदिर में प्रवेश करने का आंदोलन चाहिए। Started the movement to get entry into the temples forcefully, यही तो जबरदस्ती। एक ये हो गया। तो बिना ब्राह्मण के विवाह के लिए कहा, बिना ब्राह्मण विवाह करो समाज में वैलिड है, न्योता तक मत दो उन लोगों को, चिढ़ाने वाली बात है। गलत सही की चर्चा हम नहीं करें, गलत क्या है सही क्या, बस जो है सो है, मैं एग्जैक्ट बात कर रहा हूँ। मंदिर में जबरदस्ती प्रवेश। फिर एक चीज, मनु स्मृति के प्रति को जलाने का कार्य किया इस मूवमेंट में। क्या किया? मनु स्मृति के प्रति को जलाने का कार्य किया। To make fire the copy of Manu Smriti, या टू मेड फायर, टू जलाया, to made fire the copy of Manusmriti. वो तो आज भी लोग जो थोड़ा सा जोश में आते जला ही देते हैं। एक्चुअली कुछ तमाम सारे कानून, उसकी कानून ऐसे ऐसे लिखे गए हैं ना कि उसको अच्छा इंटरप्रिटेशन उसने नहीं दिया। जैसे आज की लॉ की जो बुक आती है, जो संविधान वगैरह की, तो कुछ बुक ऐसी उसमें इंटरप्रिटेशन मतलब उसमें केसेज बहुत दिए हैं, उसकी जानते हो बड़ी प्रॉब्लम, उसने केसेज नहीं दिया। उसने कहा विधवाओं का मुंडन संस्कार करा दिया जाना चाहिए। अब उसका इंटरप्रिटेशन तो करो यार, लोग समझ नहीं पाए। बोले कह रहे यार विधवा जो हो जाए उसका ले जाओ सर मुंडवा दो, ये कौन सा कानून है यार। एक्चुअली अब इंटरप्रिटेशन एक्चुअली बाद में उन्होंने इस, इस पर सिफारिश करी है, वो बुक किसी ने पढ़ी नहीं। मनुस्मृति पर टीका लिखा है, किसने लिखा है जानते हो? मनुस्मृति पर टीका क्या मतलब उस पर भाष्य लिखा है, वो एक विश्वेश्वर भट्ट करके हैं कोई, शायद विश्वेश्वर भट्ट करके मनुस्मृति पर भाष्य लिखा है, तो उन्होंने पूरा इंटरप्रिटेशन इस पर। अब मनुस्मृति कोई ढंग से नहीं पढ़ा, विश्वेश्वर भट्ट की उस पर भाष्य कौन पढ़ेगा? वो उस पर पूरा दिया है कि यार सर मुंडवाने की बात नहीं की जा रही है, मुंडन संस्कार उसके अगर स्त्री की जो शोभा होती है, स्त्री का जो आभूषण होता है बाल ही मेन होता है उसमें। तो इसका सीधे आशय ये था कि अगर वो विधवा है या तो पुनर्विवाह कर ले, तो अगले कानून में पुनर्विवाह according to rule of society, society के नियमानुसार अभी लोगों ने बांट कर रखा था पुनर्विवाह नहीं हो सकता। सती प्रथा जब तक रहेगी तब तक पुनर्विवाह नहीं होगा, और या तो सती प्रथा रहे या तो पुनर्विवाह, दोनों में अपोजिट रिलेशनशिप है, वो मुद्दा अलग है। और या तो इसे आभूषण यानी सजे धजे रूप में आभूषण त्याग देना चाहिए, बस सीधी सी बात, उसका इंटरप्रिटेशन यह है। ये आपके लिए हितकर है, ये इंटरप्रिटेशन नहीं है। अब कौन समझाए यहाँ तो, है ना। वो कुछ ग्रंथ ऐसे हैं जो जिसके गलत लोगों के द्वारा गलत इंटरप्रिटेशन या व्याख्या करने के कारण समाज में कई ग्रंथ यानी कई गांठ बनाए हैं ऐसे ग्रंथों ने। आगे लिखे तो पेरियार ने तमिल भाषा में सच्ची रामायण लिखी, जिसमें शंभुक नामक शूद्र को राम द्वारा अनाधिकार हत्या कर, अनाधिकार तप करते हुए हत्या करने का जो जिक्र किया गया उसी में किया गया है। शंभुक कोई शूद्र है, उसने अब शूद्र को तपस्या करने का अधिकार नहीं है, there is no right to meditation to Shudra. तो राम ने देखा यार ये शूद्र आदमी कैसे तपस्या करा, ये तो अधिकार केवल ब्राह्मणों को सीधे गला काट दिया, पूरा चित्र राम का हो गया उधर। तो सबरी को भी झूठे पर खाए थे, तो वो फिर कहाँ चला गया फिर वो तो कॉन्ट्रोडक्शन भी, लॉ तो सबके लिए समान होती है, सब जगह समान होती है, सब समय समान होती है। जो कानून है वो हर समय हर लोग के लिए हर परिस्थितियों में एक समान, तभी तो समानता का अधिकार पूरी तरह इंप्लीमेंट हो पाएगा। तो इधर अनाधिकार तब उसी गला काट दो, तो सबरी के जूठे बेर खाने की क्या जरूरत है, जंगल में दूसरे फल और अलग नहीं मिल पा रहे तुमको। फिर वो केवट जो मछली पकड़ता है उसको गले उठा के छू लिया यार, नहाए भी नहीं दोबारा।
चलो केवट को चलो छू लीजिए, चलो मान लो तुमको जरूरत थी, गंगा पार करना था, नाव उसके पास थी, गरज थी तो छू लिए, तो नहा लेना था यार, दोबारा तुम नहाए नहीं। नहाए होते तो तुलसीदास लिखे होते कि केवट के छूने के बाद फिर उसका स्नान राम ने दोबारा किया ताकि पवित्र हो सके गंगा में, ऐसा उन्होंने कुछ मेंशन नहीं किया। वो तीनों लोग सीधे उतरे नाव से उस पार चले गए, उतराई उतराई का जो भी मुद्दा मैटर था उसको फाइनल करके। बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी तो <laughs> है ना। हाँ, सच्ची रामायण। जस्टिस आंदोलन, एक आंदोलन है तमिलनाडु में चला गया जस्टिस आंदोलन। जस्टिस आंदोलन established in 1916 to 17, established in 1916 to 17, 1916 से 17। लीडर लिख लिए, दो तीन है। सी ए मुदलियार दूसरे लीडर है, T M Nair, T M Nair, और तीसरे लीडर है पी त्यागराज। चलो ठीक है, इसमें क्या किया जस्टिस आंदोलन, ये भी वही है उनके खिलाफ किया क्या, इनको कुछ अलग किया हो तो लिखवा देते, नहीं तो कोई बात नहीं है। शुरुआत की तमिलनाडु में। इन्होंने जस्टिस नामक एक समाचार पत्र भी निकाला, मतलब इस संस्था ने जस्टिस नामक एक समाचार पत्र भी निकाला। This institutions published a newspaper, published a newspaper by the name of Justice also. Actually जो लोग ब्राह्मणों की उच्च स्थिति से घृणा करते थे लोग, और उनकी उच्च स्थिति को दबाने का आंदोलन चलाया था। जब ब्राह्मणों की उच्च स्थिति से, वो टीचर वही होते थे, सरकारी सेवा में भी उच्च पदों पर वही होते थे, ये इनकी ज़्यादा ज़्यादा भर्ती होती थी, चपरासी से आगे बढ़ ही नहीं पाते थे। अगर अधिकारी तक कोई होता था तो ब्राह्मण वर्ग या उच्च वर्ग के लोग हो जाते थे, ठीक है। राज-, राजनीति में भी अगर कोई बड़ा लीडर होता था ठीक ठाक, जितना भी अंग्रेजों ने अधिकार दे रखा था, पार्षदी से ज़्यादा का अधिकार तो दे ही नहीं रखा था अंग्रेजों ने भारतीयों को आगे लीडरशिप करने का। तो बहुत बड़ा नेता बना दिया, पार्षद बना दिया बस मोहल्ले का, उससे आगे तो सब उन्होंने ले रखा था। तो जो सर्वोच्च पद पॉलिटिक्स में होता उसमें भी ब्राह्मण, ये लोग चिढ़ते बहुत थे। फिर उसी खिलाफ जस्टिस मूवमेंट, जस्टिस चाहिए, ये इनजस्टिस है, अंग्रेजों के समक्ष जा करके जो वो कर रहे हैं हम भी करें, वो सारी चीज़ें। जस्टिस नामक एक पत्र नहीं, इसी पत्र में सब चिल्लाए हैं। एक मूवमेंट आया साउथ में ही, दो नाम है मात्र, वो है मंदिर प्रवेश आंदोलन। सब बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ इसको, उन्हें मैं हटा देता प्री के लिए, भले ना आए लेकिन इंपॉर्टेंट तो है, कभी भी दिख सकता है, आता रहता है। आप लोग पेपर उठा के देखो पिछला, और इंटीरियर क्वेश्चंस में से है, क्योंकि ये सब जल्दी लोग टच नहीं करते, मंदिर प्रवेश कहाँ टच करते हैं। तो जब क्वेश्चन आता है पेपर तो चिल्लाते यार पता नहीं कहाँ से आ गया, पता नहीं कहाँ से नहीं आ गया, आया है बुक से ही, एक्चुअली हम वहाँ तक पढ़े नहीं तो जल्दी जल्दी पढ़ के निकल लिए, इसलिए नहीं पकड़ में आता। तो मंदिर प्रवेश आंदोलन, मंदिर प्रवेश, एंट्री या entrance, entrance into temple, the movement of entrance into temple, the movement of entrance into temple. दो हैं, दो अलग-अलग गांव में हुए थे मंदिर प्रवेश। एक तो है वायकुम सत्याग्रह, वायकुम एक गांव है केरल का, वायकुम P A Y C U M सत्याग्रह 1924, क्षेत्र केरल का त्रावणकोर, क्षेत्र रीजन कहाँ, केरल का त्रावणकोर। लीडर श्री नारायण गुरु, वही पहले वाले श्री नारायण गुरु। फिर दूसरे लीडर हैं एन कुमारन, एन कुमारन, और तीसरे टी के माधवन, टी के माधवन। वायकुम एक गांव है जहाँ पर यह हुआ था, त्रावणकोर में एक गांव है वायकुम, चाहे ना समझे तो नोट कर लिए, वायकुम एक गांव है जिस गांव में मंदिरों, अब ये अगुआ गांव है जहाँ के मंदिरों के लिए जो है हरिजनों का प्रवेश वर्जित था। इवन मंदिरों में प्रवेश वर्जन को आप छोड़ दीजिए, मन, उन सड़कों पर हरिजनों का चलना वर्जित था जिन सड़कों पर मंदिर हुआ करते थे। मुद्दा ये था। तो मंदिर प्रवेश आंदोलन में आप समझ मंदिर पर प्रवेश और सड़कों पर चलना लोगों को बाढ़ था, उसको लिख लीजिएगा अपने हिसाब से, तो नाम से ही क्लियर हो रहा है ना कि प्रवेश हरिजनों का, निम्न जातियों का इस पर वर्जित था। उन्नीस सौ, अब यहाँ का जो मेन इशू है, 1925 में गांधी जी वहाँ लोग गए, जत्थे का नेतृत्व किया, जबरदस्ती प्रवेश करने की कोशिश की, ये सब लीडर हैं, ये सब आम बात है, यही करेंगे और क्या करेंगे आंदोलन में, इकट्ठा किए, चलो मंदिर पे धावा बोलो, जबरदस्ती चलो, कोई ये सामने आए तो मारो पीटो होते वगैरह वगैरह, ठीक है। जो मेन इशू, 1925 में गांधी जी वहां गए। In 1925 mister Gandhi went to there, Gandhi ji गए वहां। इसके बाद वहाँ, वहाँ की रानी से बातचीत की, and talked to queen of there. इसके बाद वहाँ की सड़कें हरिजनों के लिए खुलवा दी गई। मंदिर पता नहीं खुला कि नहीं खुला, मंदिर नहीं खुला वायकुम में। इसके बाद आफ्टर that वहाँ की सड़कें हरिजनों के लिए खुलवा दी गई। After that the roads of there were had been open to the lower caste peoples, Harijans.
खुलवा दी गई, बट नॉट द टेम्पल, लेकिन मंदिर नहीं खोले, बोले ठीक है सड़क पे चलो, मंदिर में मत घुसना। तो इतना गांधी जी कर पाए पहुंचे तो ये वाइकोम सत्याग्रह है। डिफरेंस थोड़ा सा है, बस याद रखिए व्हाट इज द डिफरेंस। यहाँ सड़कें खुली हैं, मंदिर नहीं खुला वाइकोम में। अब अगला गांव है गुरुवायूर, यही दो गांव हैं, गुरुवायूर, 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 ये नेक्स्ट गांव है, इसको कहते हैं गुरुवायूर सत्याग्रह 1931। वही त्रावणकोर केरल का, वहाँ का एक गांव है, केरल के त्रावणकोर की बात की जा रही है अभी। लीडर इसके हैं, छोड़ रहे हैं बस,
टाइम के उन्नीस सौ क्या बताया था?
1931, 1931। टेंशन नहीं लेना है अभी मैं। <laughs> फेस रीडिंग इधर भी होती है, ऐसा नहीं है कि आप लोग कहो तभी हम जाने। के केलप्पन, के केलप्पन, फिर दूसरे हैं के पिल्लई, के केलप्पन, लिख दें, लिख लिया। दूसरे हैं के पिल्लई, पिल्लई तो पिल्ला लिखे हो ना, तो पिल्लई, तो वही पिल्ला रहेगा, पर बड़ी ई लगा दो आगे से, या आई लगा दो, ए आई। इसके बाद ए के गोपालन, तीन, तीन नेता हैं इसमें, ए के गोपालन, यहाँ भी वही मंदिर प्रवेश वाला मुद्दा है। सुब्रमण्यम अय्यर के नेतृत्व में एक जत्थे ने मंदिर में प्रवेश करने का प्रवेश किया, करना चाहा पर रोक दिया गया। ए के गोपालन, यहाँ पर लाठीचार्ज हुआ, कुछ लोगों को चोट आई, इसमें गोपालन को भी चोट आई, ये सब तो आम बात है, ठीक है। इसमें केलप्पन आमरण अनशन पर बैठ गए, जो मेन इशू है इस मूवमेंट में, जैसे लोग जबरदस्ती प्रवेश करने शुरू किए, लाठीचार्ज हुआ, मारे गए कुछ लोग, चोटें आए, आफ्टर that की बात की जा रही है। कुछ चीज़ें कॉमन है जो अपने आप आप अंडरस्टूड है, समझ सकते हैं। के केलप्पन आमरण अनशन पर बैठ गए, गांधी जी के आश्वासन पर उन्होंने आमरण अनशन तोड़ा। तो के Kelappan started the hunger strike, नहीं आमरण अनशन को क्या है, हंगर स्ट्राइक ही होता है, हंगर स्ट्राइक होता है, हंगर स्ट्राइक टिल डेथ, मतलब पूरा तब तक नहीं खाएंगे जब तक मर न जाएं, तो कंप्लीट पूरा नाम तो ये, तो hunger strike till death. Started the hunger strike. Gandhi ji के आश्वासन पर उन्होंने अनशन तोड़ा, but he broke the strike He broke the strike on, ये आश्वासन का मतलब क्या है? आश्वासन रिलैक्स है ना, broke the strike on the relaxation of Gandhi ji. Relaxation, उनके द्वारा रिलैक्सेशन, रिलैक्स किया गया, आश्वासित किया गया, तो उन्होंने तोड़ दिया। लेकिन शर्तें क्या हुई? एश्योरेंस, ओके हाँ, assurance is the right word, assurance. <clears throat> 1936 में, 1936 त्रावणकोर के राजा ने, अब देखो रानी थी राजा आ गए, सभी जातियों के लिए मंदिरों को खोल दिया। 1936, In 1936 the king of Travancore opened the all temples for all castes. कुल मिला के ये निम्न जातीय आंदोलन ही खत्म होता है, except two only, Bhimrao Ambedkar and Gandhi ji. और इसके बाद निम्न जाति एक मजदूर संघ आंदोलन थोड़ा सा, उसको भी कल देख लेते हैं। फिर हम लोग सीधे पत्रकारिता पर पहुंचते हैं, फिर शिक्षा व्यवस्था, फिर इसके बाद फिर कांग्रेस आती है। और है अभी लंबा है थोड़ा सा।